Welcome friends, welcome to Shree craft place. Jai Maa Kamla। आज की वीडियो में हम आपको Maa Kamla देवी का स्वरूप बनाना दिखाएंगे। तो जो हम स्वरूप दिखा रहे हैं वो हमने गूगल से ही लिया है इमेजेस, और डॉल का इस्तेमाल हम यहाँ कर रहे हैं। सबसे पहले कोई भी डॉल ले लेंगे क्योंकि हम आपको पूरा मेकओवर करना दिखाएंगे। तो बाल हमें यहाँ पर निकालने होंगे क्योंकि हम आपको जो बाल दिखाएंगे वो काले रंग में दिखाएंगे, और यहाँ पर जो डॉल के बाल हैं वो आप देख ही रहे हैं, तो हमें इन्हें निकालना होगा। तो निकालने के बाद आप देखेंगे हम यहाँ पर स्किन कलर कर रहे हैं क्योंकि फेस पे आप देख रहे हैं ऑलरेडी डॉल का पेंट किया होता है, हमें उसे पूरा कवर करके दोबारा से करना है। तो ये स्किन कलर हमने घर में बनाया है, तो आपको अगर देखना है कि ये कैसे बनाया है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो एक ही कलर को हम जो भी एक्सपोज पार्ट रहने वाला है सो एक जैसा वहाँ पर पूरा कर देंगे। तो जब अच्छे से पेंट हमारा ड्राई हो जाएगा तो हम पेंसिल से पहले आईज़ एंड आईब्रोज़ बना देंगे। तो जब वो ड्राई हो जाए तो हम आउटलाइन देने के बाद आईज़ को फिल कर देंगे, और जो लिप्स है वो भी, जो पेंट हम यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं वो एक्रिलिक पेंट है क्योंकि ये पेंट प्लास्टिक, क्योंकि डॉल प्लास्टिक की है तो उसके ऊपर अच्छे से सेट हो जाता है। तो अब यहाँ बना रहे हैं विग। विग बनाने के लिए हमें ऊन का धागा चाहिए और एक स्टिक चाहिए पतली सी। तो एक पर्टिकुलर लेंथ हम ले लेंगे, जिस लेंथ के हिसाब से हमें सारे स्ट्रैंड्स लेने हैं, और ये लेंथ डिसाइड करेगा हमारे जो डॉल का साइज़ है। तो हम इस तरीके से स्टिक के अंदर पिरोएंगे धागों को, और सारे जो बंचेस हैं जो हमने कट करके रखे हैं उन सभी को इसी तरीके से हम नॉट्स बांधते जाएंगे। और एक पूरा जो है जितनी भी हमें वॉल्यूम चाहिए, जितनी थिकनेस चाहिए, उस हिसाब से हमें सारे जो हमारे थ्रेड्स हैं उनको इसमें पिरोना है। तो जब पूरी हमारी रेडी हो जाए तो अब यहाँ पर हम वाइट ग्लू लगा देंगे और इसे ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि ड्राई होने के बाद ये ग्लू डिसअपियर हो जाता है। तो जब तक वो ड्राई हो रहा है तब तक हम माता रानी के हाथ में आलता, जो पाँव में आलता, वो सब हम यहाँ लगाएंगे और आई बॉल्स बना देंगे और जितनी भी डिटेलिंग है वो हम कर देंगे। फ्रेंड्स, ये इमेज हमने गूगल से ही ली है क्योंकि लास्ट टाइम जो vighanharta shree Ganesha से जो हमने मेकओवर किया है माँ भैरवी का, उसमें थोड़ी सी कन्फ्यूज़न हो रही थी, तो इसलिए कुछ कन्फ्यूजन ना हो तो ये स्वरूप हमने बहुत देखा, तो उसमें माँ लक्ष्मी जी का ही स्वरूप दिखाया गया है। तो अब हम यहाँ पर ड्रेस बना रहे हैं जो ग्रीन कलर से टॉप बनाएंगे और सारा काम हम चिपकाने का कर रहे हैं। आप चाहें तो यही काम सुई धागे से भी कर सकते हैं अगर आपको आता है, और वरना इंस्टेंटली ग्लू से तो बहुत ही इजी है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। बस पीछे की तरफ ले जाना है और हम इसे ग्लू कर देंगे, स्टिक कर देंगे। तो ये टॉप बन गया है। और क्योंकि ये टॉप पार्ट बिल्कुल प्लेन है तो इसे थोड़ा फैंसी दिखाने के लिए हम लेसेस का इस्तेमाल कर रहे हैं।
और यहाँ पर रेड और गोल्डन कॉम्बिनेशन में साड़ी ड्रेप कर रहे हैं और ग्लू लगाकर ही पूरा सेट कर देंगे। तो आज की वीडियो का क्विज़ ये है, आपको हमें ये बताना है जो Maa Kamla है वो दस महादेवियों में से कौन से नंबर पे उनको माना जाता है, कौन से नंबर पे वो आती हैं। तो वो हमें आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, जैसे कि हर वीडियो में क्विज़ रहता ही है। और एज यूजुअल आपका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आता है, तो आई होप इस वीडियो में भी आप इसका जवाब देंगे और वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो देखिए जितने भी हम ऑर्नामेंट्स हैं यहाँ पर वो लेसेस के इस्तेमाल से ही बनाने वाले हैं। तो जितनी भी वेस्ट बेल्ट है, नेकलेस है, मुकुट है, तो बहुत ही इजी वे में, जो कि लेसेस मार्केट में बहुत इजीली मिल जाती हैं, तो इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती है। कोई स्टोन्स बहुत रेयरली यहाँ पर हम यूज़ करेंगे। तो देखिए हाथ में बैंगल्स जो हैं उसके लिए भी हमने लेसेस का ही इस्तेमाल किया है। और ये जो हमारा विग था वो बिल्कुल ड्राई हो चुका है और हमने टू पार्ट्स में से डिवाइड कर लिया है, क्योंकि जो हेयर स्टाइल हम यहाँ दिखा रहे हैं उसे हमें टू पार्ट्स में डिवाइड करना पड़ेगा। सेंटर पार्ट लेके हम यहाँ पर चिपका देंगे एक पार्ट को, और फिर दूसरा पार्ट भी हमें यहाँ पर इसी तरीके से चिपकाना है। तो ये दोनों पार्ट्स हमारे यहाँ पर देखिए अच्छे से स्टिक हो चुके हैं और बाल कितने अच्छे से बन गए हैं, क्योंकि डॉल आप देख रहे हैं थोड़ी स्टैंडिंग पोजीशन में है, हमें इसे सिटिंग में दिखाना है, क्योंकि Maa Kamla कमल के फूल के ऊपर विराजमान होती हैं। तो उसी तरीके से हम यहाँ पर मोड़ देंगे लेग्स को और ग्लू कर सेट कर देंगे, जिससे कि वो बैठी हुई, और अगर आपकी डॉल बैठी हुई पोजीशन मतलब बैठ सकती है तो आपको ज़रूरत नहीं है करने की। और बालों को पीछे टाई करने के बाद हम नेकलेस यहाँ पर हमने बनाया, नेकलेस शेप में एक्चुअली लेस को कट किया है और यहाँ चिपका दिया है। सिमिलरली आप देखेंगे कि जो और नेक चेन्स हैं उनको दिखाने के लिए भी हम लेसेस को पतले पतले शेप में कट कर कर यहाँ पर चिपका देंगे। तो जितने भी ऑर्नामेंट्स बनाने हैं वो बिल्कुल आपको गोल्ड के ही लगेंगे, क्योंकि ये लेस गोल्डन कलर की है। और कुछ एक रत्न दिखाने के लिए, ज्वेल्स दिखाने के लिए हम यहाँ पर स्टोन्स, और ये स्टोन्स अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप बिंदी का इस्तेमाल कर सकते हैं। बिंदियाँ इस तरीके की मिल जाती है मार्केट में इजीली स्टोन्स वाली, तो उसे हम चिपका सकते हैं। तो इसी तरीके से सारी जो ज्वेलरी है हम बना देंगे। और अब हमें बनाना है मुकुट। मुकुट को हम इसी शेप में कट कर लेंगे और फ्रंट में हमें स्टिक करना है इस तरीके से, और पीछे की तरफ लेकर जाना है। और वो पीछे अच्छे से चिपकने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर साइड में एक कुछ पार्ट रहता है, तो थोड़ा सा हम यहाँ पर हैंगिंग चिपका रहे हैं पर्ल चेन के हैंगिंग लगा रहे हैं क्योंकि वो वाइट कलर के मोती से रहता है। अब बैक पार्ट दिखाने के लिए हम यहाँ पर लेस को इस शेप में कट कर रहे हैं क्योंकि इसके बिना मुकुट थोड़ा अधूरा दिखता है। तो यहाँ पर ये लगाने के बाद देखिए बिल्कुल कंप्लीट हो चुके हैं। और यहाँ हम बना रहे हैं इयररिंग्स। इयररिंग्स चाहिए तो आप लेस से भी बना सकते हैं उसी शेप में कट करके, या फिर इस तरीके से आप जो मेटल स्टड बेस में हमारे मोती डालकर भी बना सकते हैं। तो दोनों इस तरीके से बन गए हैं और बहुत ही प्यारे से इयररिंग बन गए हैं। और अब यहाँ पर हम नोज़ रोज़ नोज़ रिंग बना रहे हैं। तो हम बॉल चेन को कट कर दिया एक पार्ट और चिपका दिया है। अब एक्स्ट्रा जो भुजाएँ हैं उनको दिखाने के लिए आप चाहें तो फॉर्म शीट का इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई हार्ड पेपर पर। हार्ड पेपर अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो जो स्किन कलर हमने पेपर के बॉडी के ऊपर किया है वही सेम कलर उस पेपर के ऊपर करना पड़ेगा और तब हम इससे ये एक्स्ट्रा भुजाएँ बना सकते हैं जो कि दो हमें दिखानी है। और दोनों भुजाओं के आप देखेंगे हाथ में भी हमें आलता ही दिखाना है जैसा कि हमने हाथ में दिखाया है। और फिर एक पेपर लेकर हार्ड पेपर जैसा कि आ, कोई इनविटेशन कार्ड होता है उस तरीके का, उसके ऊपर हमें कमल के फूल ड्रॉ करने हैं, दो कमल के फूल, क्योंकि जो Maa Kamla के हाथ में दो कमल के फूल रहते हैं जो कि पीछे की तरफ जो भुजाएँ रहती हैं उनमें। तो कमल का फूल बन चुका है, हमने कलर करके पेंट कर दिया है। अब इसमें स्टिक भी लगा देंगे ग्रीन कलर की, तो ऐसे हाथ में पकड़े हुए हमें दिखाना है तो चिपका देंगे अच्छे से। तो ये हमारी जो भुजाएँ हैं वो इस तरीके से तैयार हो जाएंगी। तो दोनों भुजाओं को हम पीछे की तरफ चिपका देंगे और एक हाथ आशीर्वाद देते हुए या जिससे कॉइन्स दिखते हैं नीचे, और एक हाथ में हमें दिखाना है आ, कमल का फूल और दूसरी साइड भी कमल का फूल। तो हाथ को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे भी पीछे की तरफ ले जाना है या दोनों मुड़े हुए ऊपर की तरफ दिखाने हैं। और अब हम बना रहे हैं माता रानी के जो बालों में भी कमल मीन्स फूलों का जो कजरा टाइप बना होता है, तो कपड़ा का इस्तेमाल यहाँ हम कर रहे हैं। छोटे छोटे पार्ट्स में कट कर लेंगे और उसे इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। तो इतने छोटे रियलिस्टिक फूल तो अवेलेबल नहीं थे, तो उनको हम दोनों सिरों में पीछे की तरफ बालों में चिपका देंगे, तो ये बिल्कुल नेचुरल फूलों का लुक ही देगा। तो अब जब ये सेट हो चुका है तो देखिए हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर हम कलश बनाने वाले हैं। तो हमने कलश ड्रॉ कर लिया है पहले और उसको फिर हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद इसमें हमें थोड़ा पेंट करना है गोल्डन कलर से, क्योंकि माता रानी लक्ष्मी जी का ही स्वरूप इसमें दिखाया गया है, तो अच्छे से पूरा सब कुछ गोल्ड गोल्ड का ही दिखाना है। तो जब वो ड्राई हो जाएगा तो थोड़ी सी हम डिटेलिंग करेंगे, पेंटिंग करेंगे।
और कलश के ऊपर ग्रीन कलर से आपने देखा है कि लीव्स रहते हैं, मैंगो लीव्स रहते हैं और उसके ऊपर नारियल रहता है, तो हम उसको भी यहाँ पर ड्रॉ करके पेंट कर देंगे। तो दोनों को जब कलश में आपको अगर थोड़ा फैंसी दिखाना है, डिटेलिंग करनी है तो ब्लैक बॉल पेन या ब्लैक स्केच पेन से कर सकते हैं और थोड़े से कलर्स उसमें ऐड कर सकते हैं, तो हमारा कलश जो है बहुत ही कलरफुल और सुंदर दिखेगा, रियलिस्टिक नज़र आएगा। उसके बाद जो हमने लीव्स बनाए हैं इनको हम जो है हमारे कलश के ऊपर स्टिक कर देंगे। तो ये यहाँ पर हम कलर्स ऐड कर रहे हैं, मीन्स ये रत्न ऐड कर रहे हैं, जिससे कि ये लगेगा कि कलश में बहुत सारे रत्न जुड़े हुए हैं। तो अब यहाँ पर हम इसे इस तरीके से चिपका देंगे और इस कलश को हमें माता रानी के हाथ में पकड़ाना है, मीन्स हम स्टिक कर देंगे बाद में। और अब ये बना रहे हैं जो माता के हाथ से जो कॉइन्स निकलते हैं, तो एक लेस ले लिया है, उसमें हम इस तरीके के सितारे जो कॉइन का टच देते हैं चिपका देंगे। और अब एक हाथ में तो हमें दिखानी है ये जो कॉइन्स की जो लड़ी है निकलते हुए, और एक हाथ में कलश। तो ये हमारे सब चीज़ें ऑलमोस्ट तैयार हो गई हैं। और अब हमें बनाना है उनका आसन। तो आसन बनाने के लिए आप देखेंगे कि हमें एक कार्डबोर्ड का इस्तेमाल करना है। वो साइज़ जो बेस है वो हम देख लेंगे कि किस साइज़ का हमें चाहिए और राउंड हम दो पीसेस में कट कर लेंगे। तो अब बीच में थोड़ा सा इसको प्रोमिनेंट दिखाने के लिए हम टुकड़े कुछ कार्डबोर्ड के ले रहे हैं, जिससे कि थोड़ा हाइट हो जाए, वॉल्यूम आ जाए। तो अब हम पिंक कलर का पेपर लेंगे, उसका कट आउट लेंगे और इसमें ग्लू लगा देंगे अच्छे से और छोटी छोटी कटिंग्स कर देंगे चारों तरफ से, ताकि हमें मोड़ने में दिक्कत ना हो पेपर को। इससे इजी हो जाता है अगर कोई भी राउंड शेप हो। तो अब यहाँ पर ग्लू सेट से सेट कर देंगे सारी साइड्स को, क्योंकि इससे इजी हो जाता है और कोई भी कर्व चीज़, कर्व पेपर हो आपको चिपकाना हो तो इजीली हो जाता है। अब हमें पेटल्स बनानी है लोटस की। तो इस तरीके से फोल्ड करने का फ़ायदा ये है कि हम एक शेप में कट करेंगे और मीन्स एक शेप ड्रॉ करना है हमें और एक शेप एक ही लीफ को कट करना है। तो आप देखेंगे कि इतने सारे पेटल्स हमारे एक ही बार में कट कर आ जाएंगे। तो देखिए कितने आ गए हैं। अब इनकी शेप है, इनकी शेप को हमें थोड़ा सा कर्व करना है, जैसा कि कमल के फूल में एक्चुअली होता है। तो बहुत ही सिंपल वे है। देखिए इजीली यहाँ पर इस तरीके से कर्व्ड हो गया है।
तो सारे पेटल्स को हम इसी तरीके से कर्व कर देंगे। कर्व करने के बाद हम टू लेयर्स लगाएंगे। एक लेयर तो जाएगी हमारी ऊपर की तरफ, तो पूरा ऊपर हमें कवर करना है इस पेटल से, इसके अराउंड। और दूसरी लेयर होगी हमारे बॉटम में, तो उससे प्रॉपर जो आसन का जो वॉल्यूम रहता है आ, कमल के फूल का, वो पूरा रियलिस्टिक हमारा लुक आएगा। तो देखिए ऑलरेडी यहाँ आना शुरू हो गया, क्योंकि अगर हम इसे पेपर पेटल्स को कर्व नहीं करते तो वो इतना अच्छा लुक नहीं देता। तो इस तरीके से पूरा आसन हमारा तैयार हो चुका है और माता जो कमला है वो तो ऑलरेडी हमने तैयार कर दी है। तो अब हम इसे इनके ऊपर विराजमान करेंगे और माता रानी देखिए यहाँ पर अच्छे से बिठा देंगे और हमारी देवी कमला जो है बनकर तैयार हो चुकी हैं। तो I hope आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। नए हैं तो Subscribe कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस भी आप देख पाएँ। माता रानी सब पर अपनी कृपा बनाए रखे। Thank you so much for watching and keep.